नमस्कार मेरे प्रिय छात्र एवं छात्राओं, आज हम चर्चा करते हैं अलंकार पे ट्रिक के साथ। चलिए देखते हैं, अगर आप एक बार इस अलंकार को अच्छे से देख लेंगे तो गारंटी के लगभग अलंकार आपसे भूलेगा नहीं। बार बार एक वर्ण जो आए अनुप्रास की भाषा, और यमक में जोड़ा जोड़ा आकर अलग अर्थ दर्शाता, और श्लेष में एक शब्द के अर्थ अनेकों भाई, अतिशयोक्ति में बढ़ा चढ़ाकर छोटी बात बताई। चरण कमल एक रूप मानकर रूपक की परिभाषा, सासी से समसरिस मान लो उपमा जी की आशा। उत्प्रेक्षा संकेत समझ लो मनु मानो जनु जानो, दो चीजों में भ्रम पैदा हो भ्रांतिमान पहचानो। चलिए इसको हम देख लेते हैं पूरा क्या है इसकी डिटेल। बार बार एक वर्ण जो आए अनुप्रास की भाषा, माने अनुप्रास अलंकार हम उसको बोलते हैं जिसमें एक वर्ण की आवृत्ति कई बार आ जाए। जैसे रघुपति राघव राजा राम, <coughs> ये भी इसका एक बढ़िया एग्जाम्पल है, <coughs> सॉरी। या फिर चारु चंद्र की चंचल किरणें, ये भी इसका एग्जाम्पल है। यानी अनुप्रास में इसको आप रट सकते हैं। जब किसी रचना में वर्ण की आवृत्ति दो या दो से अधिक बार आती है तो वहां पे अनुप्रास अलंकार होता है। और इसका एग्जाम्पल बताई दी, रघुपति राघव राजा राम है। फिर नेक्स्ट लाइन क्या है, और यमक में जोड़ा आकर अलग अलग अर्थ दर्शाता, मानी यमक अलंकार में आते तो दो या दो से ज्यादा शब्द हैं लेकिन अलग अलग अर्थ होते हैं उसके। लेकिन अनुप्रास में वर्णों की आवृत्ति, जैसे रघुपति में रा की आवृत्ति तीन चार बार हो रही है, रघुपति राघव राजा राम। और यमक में क्या होगा, जोड़ा शब्द आएगा, वही वही शब्द दो बार आएगा लेकिन हर बार उसका अर्थ अलग अलग होगा। जैसे कनक कनक ते सौगुनी मादकता अधिकाय, या खाए बौराए नर वा पाए बौराए। यानी कनक कनक दो शब्द आ रहा है लेकिन एक अर्थ का दूरा है और एक कनक अर्थ सोना है। फिर नेक्स्ट लाइन है, और श्लेष में एक शब्द के अर्थ अनेकों भाई, और श्लेष में एक शब्द आता है लेकिन उसके अर्थ कई हो जाते हैं। जैसे रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरो मोती मानुष चून। यानी पानी गए न उबरो मोती मानुष चून, पानी एक बार आ रहा है लेकिन मोती मानुष चून इन तीनों के लिए उसका अलग अलग अर्थ हो जाता है। यानी शब्द एक बार आएगा और उसके अर्थ कई हो जाएंगे। फिर क्या कह रहा है, अतिशयोक्ति में बढ़ा चढ़ाकर छोटी बात बताई। माने अतिशयोक्ति अलंकार में क्या होता है, छोटी छोटी बातों को खूब बढ़ा चढ़ाकर बात दिखाई जाती है। जैसे हनुमान की पूंछ में लगन न पाई आग, लंका सारी जल गई, गए निशाचर भाग। यानी हनुमान की पूंछ में आग लग नहीं पाई और लंका सारी जल गई, निशाचर सब भाग गए। मतलब छोटी सी बात को बहुत भयंकर बढ़ा चढ़ा के बता दिया जाता है, वहां पे अतिशयोक्ति अलंकार होता है।
फिर चरण कमल एक रूप मानकर रूपक की परिभाषा, यानी इसमें उपमेय में उपमान का आरोप हो जाता है, वहां पर रूपक अलंकार होता है। जैसे अति आनंद उमग अनुरागा, चरण सरोज पखारन लागा, ये बढ़िया इसका एग्जाम्पल है। फिर है सासी से समसरिस मान लो उपमा जी की आशा, यानी उपमा में क्या होता है कि हम एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति या वस्तु की समता करते हैं और इसमें मेन शब्द सा सी से समसरिस जरूर जरूर आते हैं। जैसे चरण कमल सम कोमल, पीपर पात सरिस मन डोला, ये इनके एग्जाम्पल हैं। तो चरण कमल सम कोमल, इसमें सम आ गया तो उपमा हो गया। या फिर पीपर पात सरिस, तो इसमें भी सरिस आ गया, तो पीपर पात सरिस मन डोला, तो उसमें उपमा आ गया। फिर उत्प्रेक्षा संकेत समझ लो, और उत्प्रेक्षा को एक संकेत समझ लें जो मतलब इंडिकेट करता हमें किसी चीज को। मनु मानो जानो जानो जनु जानो, यानी जैसे हम कह सकते हैं मानो झूम रहे हैं तरु भी मंद पवन के झोंकों से, यानी इसमें जिमी जानो जिमी जस जानहु मानहु मनहु ये शब्द आते हैं तो उत्प्रेक्षा होता है। जैसे फूले कांस सकल मही छाई, जनु वर्षाकृत प्रकट बुढ़ाई, इसमें जनु आ गया। ये शब्द जहां जहां आते हैं वहां उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। फिर दो चीजों में भ्रम पैदा हो भ्रांतिमान पहचानो, और जहां पे हमको दोनों चीजों में भ्रम पैदा हो जाए, जैसे सारी बीच नारी है कि नारी बीच सारी है, ये वाला एग्जाम्पल इसका हो जाएगा। तो अगर इसको एक बार अच्छे से दोहा अगर आपको याद रहेगा तो आपको अलंकार कभी नहीं भूलेगा। एक बार और हम दिखा देते हैं आपको दोहा। बार बार एक वर्ण जो आए अनुप्रास की भाषा, और यमक में जोड़ा आकर अलग अर्थ दर्शाता, और श्लेष में एक शब्द के अर्थ अनेकों भाई, अतिशयोक्ति में बढ़ा चढ़ाकर छोटी बात बताई। चरण कमल एक रूप मानकर रूपक की परिभाषा, सासी से समसरिस मान लो उपमा जी की आशा। उत्प्रेक्षा संकेत समझ लो मनु मानो जन मनु मानो जनु जानो, दो चीजों में भ्रम पैदा हो भ्रांतिमान पहचानो। तो इनको अच्छे से जरूरत जरूर लें। बहुत बहुत धन्यवाद, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कर लें। यदि आप चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें।